कि अभी इसको बनाने के लिए मैं सबसे पड़े क्याया है कि अरब का में चीए बड़ी आध्याउंगे चावर हमें चीए आगा चोकर र्युक्त बिना छेना हुगा इयां रहे दो कुछ कीडा कच्रा ना हो और हमें चीएगी सूजी है और हमें चीनेगी शूगर जानेगी चीनी सबसे पहले जो है ओन दरेंगे इसको ओन करने भी बाद प्लेट को रखेंगे इसका टेर करेंगे 100 ग्राम डालेंगे आठा साद आट दालेंगे 30 ग्राम आट रखेंगे 50 ग्राम नाने सुजी निहां 50 ग्राम नाने शूजीawan से नाट्पट काट दालेंगे 4 ग्राम मोच 강ञ मैं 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 मौकित अडरी कशन का आए मैं मौकित यहां दालेंगे पह соверш bem डू़त है और यह सब मिष्रण जो है इस मिष्रण को तब को मिक्सी में घुमाने दिने करेंगे मिक्सी में घुमा के इसको पीस लेंगे बिल्ग बारीक नहीं करना है हिल्का ता मोटा रखना है और फिर इसको भूनेंगे करेंगे इसके अंदर और ज्यान रहे चीनी इसमें बूनने के लिए नहीं नहीं बूननी है सबसे बाद भी मिलानी है यह जिसमर पवर्डर होता है तो बंद कर देंगे और इसको मिक्सी में घुमाएंगे इसको जो है कुमाएंगे करेंगे ज्यादा बार इक नहीं होने चाहिए दे है कर दो ऐसे ढूने का रीचा जिए जावल रिए मोठा है अगर्डर एंग मिल्च भी तो बहुआ है प्रोड़ बड़ कर दो झाल झाल कि अब बारिक पेपर लेगे साफ पेपर विल्कुल और यह लेंगे चन्नी में इसको चान लेंगे कि आपको पप्पी जो है एक महीन से कम है तो उसको बारिक होना जीए यानि बिल्कुल बारिक नहीं और बड़ा है तो फोड़ा मौता रख सकते हैं इस बिल्कुल एक सार होना के लिए जिसको इसको डाइजेस्ट करने में दिक्कत ना हो और थोड़ा बहुत कच्रा रह गया ह है वो इसमें निकल जाए गया है तो यह जानेंगे यह बिल्कुल ऐसा हो बिल्कुल इसना सेरलेंग आपा लेंग आपा लेंग आपा लेंग आप जो मोटा इसके अंदर कुछ चावल वह गया है मोटा चावल वो इसमें नहीं डालना है दियान रहे यह अलवित अना है अब इसमें जो है सुगर पाउडर नहीं मिलाना है इसको हमें भूनना है आप के ऊपर पहलें चावल वसी रहे हैं यह निकाल देते हैं है तो है है थी कि अधिक पाइब यह निकाल देते हैं करेंगे और इसको लिए है थोड़ा प्रक्षा ही नहीं होता है क्योंकि क्लाइजिस्ट होने में तमस्या नहीं आने चाहिए जोटा बच्चा है तो आप मीठा और भी कम कर सकते हैं क्योंकि जादे मीठा नहीं देना चाहिए दोगी वो बक्ती को जाल प्रक्षा है प्रेजिस्ट नहीं है तो मिमने तूछ बच्चा प्रेजिस्ट घब हैं तो इसको फारा के तो यह तो आप तो आप हैं में प्रक्षा हैं अब थोड़ा स्लेंग कम कर देंगे इसमें थोड़ी अब ढूंगने की महें काने लगें तो बस ज्यादा नहीं देंगे थोड़ा ही होता है ब्राउन नहीं करना है ब्राउन से नीचे ही रखना है यह अबने इसलिए कराया है इससे थोड़ा था वो डाइडेस्ट करने में भी समस्याना होता है अबने इसलिए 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 रखने में आ इसलिए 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 कि फ्लेम बंद कर देंगे और तुझे लादे रहें कि फिजली न थोड़ा ठंडा होने के पाद इसके अंदर आप सुगर याने कि सुगर पाउट डाल जोगे कर दो तो अब यह ठंडा हो गया है कि अब इसमें हैं सुगर डालेंगे ज़िए आपका पप्पी छोटा है एक महीने से कम है या दो महीने से कम हैं तो इसको जो है बारीक छनी में चानना है मतलब छोटे पप्पी को जाले मोटा नहीं देना है क्योंकि वो डाइजेस्ट नहीं कर पाएगा ऐसे इनी कालतेगा फिर पोटी के रास्ते बें तो इसमें आपको छान लेना है यह आपको बड़ा पप्पी है दो मेने से उपर है तो आपको नोर्मल आठा चानने वाले च यह आपको तैया हो गया आप चाहिए तो इसको टेस्ट खुद भी टेस्ट कर सकते हैं तो इस प्रकार आप दी अपने पर तैयार कर सकते हैं दिखाते हैं आपको मैंने इस प्रमुला दिया है इसके अंदर सब कुछ लिखा हुआ है क्या के चीज के अंदर पड़ी हुई है वह देच लिया है मैंने भी और यह 300 के नाम का प्रेक्ट जो है 185 का आता है और हमारी जो है 200 रुपे की लागत भी नहीं लगी तो 20 रुपे की लागत में हमारा लगब लगब 200 रुपे आइटम तैयार हो लिया तो यह अपने पपी को जवाब उसकी खुराग के हिसाब से दीजिए सधे वारे कहते हैं कि तीन चमँच पिछेट तरफ में पानी अंदर उसकी खुराग के साब से पहले सुनुमें जो है अब उसको ये चमँच दीजिएगा ऐसको डाइजेस्ट कर लेता है तो धी धिर इसको देने के लिए एक थोड़ा दरम करेंगे गाय का बख्री का दूर ले सकते हैं और इसको डाइजेस्ट हो जाए थोड़ा दफ़ाने डालेंगे जादे मूग पर कि यह आफकल है लग बख हो गया है ऐसके मिलेगे की ही जारे में नीदेगे यह शियम अदर तो इसको अच्छे से मिलाने के बाद इसको लगब 15 मिनट पहले देने से 15 मिनट पहले कोड़ा गुल गुल गुले हैं गर्म दूद में यह पानी में देशकते हैं जाल ले आप देख सकते हैं इसको बिल्कुल दूद की तरह से लग की तरह दूद की तरह हो लिए और दूद की तरह हैं वह फूल जाएगा और खाने में टेस्ट भी होगा डाइजेस्ट भी होगा इसको पंदर मिनट तक ऐसे सब्सक्राइब अब यह तैयार हो गया है देख सकते हैं इसमें आप बिल्कुल सेरलेक की तरह है यह होगा है यह देखिए और इसको मिक्स कर देखिए बहुत टेश्टी लगता है यह देख सकते हैं किता परिशान है झाल इसमें किता है यह यह जब आफ जाउन यह होगा यह यह होगाई यह यह कितना टेश्ट टेश्ट लेकर खा रहा है विल को लिए पपी आपका वो टेश्टी रखता है इस परकार आप भी अपने घर पर बना सकते हैं वीडियो वो देखने के लिए टन्यवाद